आज की हमारी रेसिपी है मटर पनीर। मटर पनीर किसे नहीं पसंद, ऐसा कोई हो सकता है? तो आज ये यम्मी सी और सिंपल सी मटर पनीर की रेसिपी हम देखने वाले हैं।
Friends, welcome back to Ashwini cakes and classes. मैं हूँ अश्विनी, आप सबका स्वागत करती हूँ।
बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है, बिल्कुल कम से कम इंग्रेडिएंट में बनने वाली है। तो झटपट ये रेसिपी बनाइए और अपने फीडबैक हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। चलिए तो फिर मटर पनीर बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक कढ़ाई ले लेंगे और इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच तेल और इसी में हम डाल देंगे दो मीडियम साइज़ के प्याज, जिसे मैंने कट कर लिया है। प्याज को हमें मीडियम फ्लेम पे ही भूनना है, बिल्कुल इसे इसका कलर चेंज नहीं करना है, तो लगातार इसे चलाते रहिए। साथ ही हम इसमें डाल देंगे लहसुन और अदरक। लहसुन की पाँच से छः कलियाँ ली थी और दो इंच वाला अदरक, दोनों इसमें डाल के हम साथ में ही प्याज के साथ में ही हम इसे भून लेंगे। यहाँ गैस की फ्लेम बिल्कुल लो टू मीडियम रखना है हमें। जब प्याज थोड़ा सा भून जाए तो हम इसमें डाल देंगे दो बड़े साइज़ के टोमेटो। बड़े साइज़ के नहीं हैं तो आप मीडियम साइज़ के तीन टमाटर इसमें डाल दीजिए। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें डाल देंगे लगभग आधा चम्मच नमक, ताकि हमारा प्याज और टोमेटो जल्दी से पक जाए। सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर एक ढक्कन लगाकर इसे हम लो फ्लेम पे पकने देंगे पाँच से छः मिनट के लिए। देखिए पाँच से छः मिनट हो गए हैं, हमारा प्याज और जो टोमेटो है वो अच्छे से पक गया है। अब हम गैस की फ्लेम यहाँ बंद कर देंगे और एक डिश में इसे निकाल लेंगे। कम्प्लीटली ठंडा होने देंगे, फिर इसके बाद हम इसे मिक्सी में ग्राइंड कर लेंगे। एकदम फाइन पेस्ट हमें बनानी है।
तो उसके बाद एक कढ़ाई ले लेंगे, कढ़ाई में डाल देंगे लगभग एक बड़ा चम्मच बटर और दो बड़े चम्मच तेल। आप कम्प्लीटली बटर का भी यूज़ कर सकते हैं। बटर और तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो हम इसमें डाल देंगे आधी छोटी चम्मच जीरा। जीरा अच्छे से भून जाए तो हम इसमें जो हमने अभी पेस्ट बनाई थी वो इसमें डाल देंगे और अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। और अब हम इस पेस्ट को लगभग तीन से चार मिनट के लिए ऐसे ही मीडियम फ्लेम पे पकाने वाले हैं। अब हम इसमें डाल देंगे मसाले। तो यहाँ मैंने लिया है दो बड़े चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी, एक बड़ा चम्मच गरम मसाला पाउडर और साथ ही में हम डाल देंगे आधी छोटी चम्मच नमक। याद रखना है हमने नमक पहले भी डाला है तो इस स्टेज पे हम नमक थोड़ा ही डालेंगे। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे और इसे हमें लो टू मीडियम फ्लेम पे भून लेना है। जब तक ये मसाला अपना खुद का तेल नहीं छोड़े तब तक हम इस मसाले को अच्छे से भून लेंगे। आप देख सकते हो मसाला भी भूनना स्टार्ट हो गया है। थोड़ी एक लीड लगाकर हम इसे पाँच से दस मिनट के लिए छोड़ देंगे। आप देखोगे पाँच मिनट बाद इस मसाले को अच्छा सा एक फ्लेवर आ गया है, एकदम बढ़िया सी मसालों की खुशबू आ रही है। अब इस स्टेज पर हम डाल देंगे कसूरी मेथी। कसूरी मेथी डालने के बाद हम इसमें थोड़ा पानी डाल देंगे। लगभग एक कप मैंने यहाँ पानी का यूज़ किया है। अच्छे से मिला लेंगे और अब गैस की फ्लेम थोड़ी मीडियम कर लेंगे और इससे हमें पकाना है बॉईल आने तक। इस स्टेज पे हम नमक की कंसिस्टेंसी चेक कर लेंगे, अगर कम लग रही है तो हम ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने लीड लगा ली है और लीड लगाकर पाँच मिनट के लिए हम इसे छोड़ देंगे बॉईल आने के लिए। देखिए मसाला परफेक्टली पक गया है, तेल भी ऊपर अच्छे से तैरने लग गया है। अब हम डाल देंगे इसमें मटर। तो यहाँ मैंने ये फ्रोज़न मटर लिए हैं, आपके पास अगर ताज़े वाले मटर है तो आप इसे एक बार उबाल कर फिर ग्रेवी में यूज़ कीजिए। इसके साथ ही मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ 250 ग्राम पनीर। ये फ्रेश मलाई पनीर है। तो पनीर और मटर अब ग्रेवी में डाल दिए हमने, अच्छे से मिला लेंगे।
और लीड लगाकर इसे मीडियम फ्लेम पे पाँच मिनट के लिए हम पकने देंगे। कटे हुए हरे धनी के साथ इसे हम सर्व करेंगे। तो ये हमारी मटर पनीर की रेसिपी तैयार है। इसे आप नान, फुल्का, रोटी किसी के साथ भी खा सकते हैं। तो रेसिपी कैसे लगी कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइए।